देखिए 2024 के लोकसभा चुनाव का आगाज हो चुका है और आज तीसरे चरण के चुनाव में लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष Chirag Paswan भी खुद Vote देने पहुँचते हैं। अपने पैतृक गाँव खगड़िया के अलौली विधानसभा के अंतर्गत Chirag Paswan एक आम इंसान की तरह, एक आम आदमी की तरह लाइन में खड़े होकर Vote देने जब चिराग पहुँचते हैं तो सभी आसपास के लोग Chirag Paswan को देखकर हैरान हो जाते हैं। देखिए, Chirag Paswan बिहार के चर्चित नेता हैं और लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। और इतने बड़े नेता जब एक आम इंसान के लाइन में, एक आम लोगों के बीच लाइन में खड़ा होकर जब Vote देने के लिए पहुँचते हैं तो आसपास के सभी लोग Chirag Paswan को ही देखने लगते हैं। देखिए, आज तीसरे चरण का चुनाव था, कुल पाँच लोकसभा क्षेत्र में चुनाव हुए हैं, झंझारपुर, सुपौल, अररिया, मधेपुरा और खगड़िया में। लेकिन यह जो बात है खगड़िया लोकसभा क्षेत्र की है, जहाँ Chirag Paswan का पैतृक गाँव है। और अलौली विधानसभा के अंतर्गत Chirag Paswan जब Vote देने के लिए पहुँचते हैं और जब मीडिया उनसे बात करते हैं Vote देने के बाद, तो Chirag Paswan कहते हैं कि यह मेरा गाँव है, यहाँ पर मैं नेता नहीं बल्कि बेटा बनकर आया हूँ। या हर कोई मेरे चाचा भतीजा रिश्ते बताते हैं Chirag Paswan की गांव में जो रिश्ता होता है वह यहाँ के लोगों से है। और देखिए, Chirag Paswan यह भी कहते हैं कि देश के जो यह महापर्व चल रहा है लोकतंत्र का, इसमें Vote सबसे पहले लोगों को देना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ चढ़कर हिस्सा लीजिए। लेकिन जब एक राजनीतिक घराने से ऐसी तस्वीरें निकलकर सामने आती है, खास करके जब बात Chirag Paswan की हो। देखिए, Chirag Paswan खुद वहां लाइन में खड़े होकर इंतजार करते हैं अपने बारी का, यानी कि अपना लाइन आने का। जब Chirag Paswan का लाइन आता है तो वहां पर जाकर अंदर Vote Chirag Paswan देते हैं और उसके बाद मीडिया से चिराग बात भी करते हैं। लेकिन जो तस्वीरें अब सोशल मीडिया पर छाया हुआ है, जिसमें Chirag Paswan को लेकर लगातार लोग अपने तरह से चिराग को समर्थन कर रहे हैं। लेकिन आज जो तीसरे चरण के चुनाव में यह खूबसूरत तस्वीर सामने आई है, जिसमें Chirag Paswan Vote देने के लिए लाइन में खड़े होकर लोगों के बीच में खड़ा होते हैं और उसके बाद Vote देकर चिराग बाहर निकलते हैं, मीडिया से बात करते हैं। लेकिन उससे पहले की जो तस्वीर आप सोचिए कि जब एक इतने बड़े नेता आम लोगों के बीच में लाइन में खड़ा होकर जब चुनाव दे चुनाव में Vote देते हैं तो लोगों के अंदर समाज में एक अलग मैसेज जाता है। तो Chirag Paswan ने आम लोगों के बीच में वह मैसेज अपने माध्यम से लोगों तक पहुंचाए हैं। बहरहाल एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं। आप क्या सोचते हैं इस इस विषय के बारे में कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।